अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to cook with smile. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। और आज की रेसिपी आप देख सकते हैं beef kofta ka salan की रेसिपी है, जो कि बहुत ही आसान है बनाने में और खाने में इनको बहुत मज़ा आता है। तो चलो रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसके लिए मैंने लिए हैं 3 मीडियम साइज़ के टमाटर, 2 प्याज और 2 हरी मिर्चें। इनको मैंने पीस के ग्राइंडर में और इसका पेस्ट बना लिया। अब मैंने एक पतीली ली है, कोई भी आप कढ़ाई या कुछ भी ले सकते हैं। उसमें मैंने ऑयल डाल के हाफ़ कप और एक छोटी प्याज लेके उसको फ्राई करके पहले निकाल लिया था। अब इसमें मैंने 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और इसको मैं अच्छे से भून रही हूँ। इसके बाद भुनने के बाद इसको हम इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था प्याज, टमाटर और हरी मिर्चों का, वो शामिल करेंगे। और इसमें जाएंगे कुछ मसाले, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1 टीस्पून इसमें मैंने डाला है लाल मिर्चों का पाउडर, 1 टीस्पून इसमें जाएगा धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें जाएगा भुना कुटा हुआ ज़ीरा। इन सब चीज़ों को मिला के मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करना है। अब इसको ढक के इस मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे। फ्लेम मैंने मीडियम कर दी है। अब आ जाते हैं हम लोग कीमे की तरफ। तो ये मेरे पास हाफ़ kg beef का कीमा है, बारीक कीमा है बिल्कुल। और इसको मैंने वॉश करके थोड़ी देर के लिए छन्नी में छोड़ दिया था। तो देखिए बिल्कुल ड्राई होना चाहिए हमारा कीमा। अब इसको मैं चॉपर में डाल रही हूँ। इसमें मैंने डाला है 2 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और अब इसमें 2 हरी मिर्चें जाएंगी। मिर्चें तो आपको जितनी पसंद हो आप उतना इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं 2 डाल रही हूँ। इस तरह बस इसको मैं तोड़ के डाल दूँगी। और इसमें जाएगा 1 हैंडफुल धनिया। धनिया की पत्तियाँ लेके मैंने उनको इस तरह से थोड़ा सा काट लिया था और ये इसमें डालेंगे। और इसमें मैं 1 टीस्पून डाल रही हूँ ज़ीरा। और इसमें जाएंगे कुछ मसाले जो है हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून मैंने डाला है लाल मिर्चों का पाउडर, 1 टीस्पून इसमें मैंने डाला है धनिया पाउडर और 1 टीस्पून मैंने डाला है इसमें गरम मसाला पाउडर। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। मैंने इसमें 1 टीस्पून डाला है। और मैं इसमें हाफ़ टी स्पून डाल रही हूँ चिकन पाउडर। अगर आपके पास हो तो ठीक है, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। चिकन पाउडर से इसका टेस्ट और अच्छा आएगा। अब इसे चॉपर में मैं चॉप कर लूँगी।
एक बार चलाने के बाद अब इसमें जो मैंने प्याज फ्राई की थी, सबसे पहले एक छोटी प्याज लेके जो फ्राई करी थी वो इसमें मैं शामिल कर रही हूँ और 2 टेबलस्पून मैं इसमें घी डाल रही हूँ और इसको अब एक बार और चला लेंगे। तो देखिए इधर हमारा मसाला भी तैयार हो गया है। मसाले को अच्छे से भून लेंगे। देखिए ऑयल सेपरेट हो रहा है। अब इस पॉइंट में मैं इसमें आलू डाल रही हूँ। अगर आप आलू पसंद करते हैं तो आप डालें, अदरवाइज़ आप नहीं डालें, स्किप कर दें। आलूओं से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। तो इसको आलू के साथ मसाले को बहुत अच्छे से भुनना है हमें। जब आलू अच्छे से भुना जाएंगे, ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो हम इसमें पानी डालेंगे। मैं 2 ग्लास पानी डाल रही हूँ क्योंकि इसमें आलू जो है हमारे वो गलेंगे और इसके बाद इसी में हम कोफ्ते भी पकाएंगे, तो इसलिए मैं इसमें 2 ग्लास पानी डाल रही हूँ। अब देखिए इसमें बॉयल आएगा तो हम इसको ढक देंगे और ढक के मीडियम फ्लेम पे इसको 10 से 15 मिनट जब तक कि आलू नहीं गल जाते तब तक पकाएंगे। देखिए ये जो हमने अब कीमे को जो पीसा था उसको हम उसके बॉल्स बना लेंगे। तो हाथों को मैंने घी से या ऑयल से, आप जिससे भी ग्रीस कर लें, मैंने इसको ऑयल से ग्रीस किया है और इसके इस तरह से बॉल बनाएंगे। अब बॉल आपकी मर्ज़ी है, आप बड़े बनाएं छोटे बनाएं, जैसे आपको पसंद हो आप वैसे बना सकते हैं। और ये मैंने कढ़ाई लेके इसमें ऑयल थोड़ा सा डाला है और इसमें इसको हम फ्राई करेंगे। ये मैंने सारी बॉल्स इसमें बना के डाल दी हैं। और फ्लेम अभी हम थोड़ा हाई रखेंगे, मीडियम टू हाई के दरमियान में रखेंगे, वरना क्या होगा कि इसमें से जो है ना पानी रिलीज़ होगा और इसको ज़्यादा टाइम लगेगा फ्राई होने में। तो हम थोड़ा फ्लेम हाई रखेंगे और देखें 5 से 7 मिनट में बस ये ऐसे हल्के से गोल्डन हो जाएंगे तो हम इनको निकाल लेंगे। देखें कितने जूसी लग रहे हैं। तो देखें इधर हमारे आलू भी हो गए हैं कुक, ऑलमोस्ट डन हो गए हैं, थोड़े बहुत कसर बाकी होगी तो अभी हम जब कोफ्ते इसमें डाल के पकाएंगे तो उसमें हो जाएंगे ये। मैंने आलूओं को 10 मिनट पकाया है, आप देख लीजिएगा आपके आलू कितनी देर में गलते हैं। अब मैंने इसमें ये कोफ्ते शामिल कर दिए हैं। अब कोफ्ते शामिल करके हम चम्मच नहीं चलाएंगे अभी। और इसमें मैंने डाला है 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर और 2 हरी मिर्चें। इनको चम्मच नहीं चलाएंगे, बस ऐसे ही हिला के और ढक्कन ढक देंगे। और अब इसे मैं 10 मिनट के लिए और पका लूँगी। तो देखें 10 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें हरा धनिया की पत्तियाँ वो डाल रही हूँ।
और मैं इसका फ्लेम जो है अब बंद कर दूँगी। तो देखें हमारा सालन बिल्कुल तैयार है। और अब मैं इसे डिश आउट करती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि ये कितने मज़े के लग रहे हैं। तो देखा आपने, 20 से 25 मिनट में आपका सालन तैयार हो जाएगा और इतना मज़ेदार बनेगा ये कि आपके घर में जो भी खाएगा वो आपकी तारीफ़ें करे बगैर रह नहीं पाएगा। तो चलें जाएं, आप लोग भी बनाएं इसे और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। देखें कितने ही सॉफ्ट बने हैं ये। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर किया करें और मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताया करें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।